नागपुर में कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में मरीजों को बेड्स के लिए भटकना पड़ रहा है। मनपा और राज्य सरकार के पास संसाधन होने के बावजूद प्रशासन बेड्स बढ़ाने में ढिलाई बरत रही है, जिसका सीधा असर मरीजों को हो रहा है और शहरों में मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। आइए देखते हैं ये खास रिपोर्ट।
नागपुर में बढ़ते कोरोना मामलों ने शहर की स्वास्थ्य विभाग की पोल खोल दी है। कोरोना की दूसरी लहर ने शहर प्रशासन की लचर तैयारी को भी उजागर कर दिया है। नागपुर में फरवरी मध्य से कोरोना के मामले बढ़ते गए, बावजूद इसके मनपा ने अपनी तैयारी शुरू नहीं की थी, जिसके कारण जब कोरोना का पीक आया तब लोगों को बेड्स के लिए भटकना पड़ रहा है। ऐसा नहीं है कि महानगर पालिका के पास संसाधन नहीं है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि महानगर पालिका के पास कार्य करने की फिलहाल इच्छा नहीं है। ऐसा हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि शहर की जनता बेड्स के लिए भटक रही है और ऐसे में मनपा बेड्स बढ़ाने का जुगाड़ अब करती नजर आ रही है। इसे हम इसी तरह कह सकते हैं कि जब प्यास लगी तब कुआं खोदने लगे, प्यास लगने से पहले ही अगर पानी की व्यवस्था कर ली जाए तो शायद पानी के अभाव से मौत से बचा जा सकता है। वैसे ही अगर पहले ही मनपा शहर के जनता के लिए बेड्स उपलब्ध कर दिए होते तो शायद आज बेड्स के अभाव में लोग नहीं मर रहे होते। मनपा के पास सूतिका गृह रुग्णालय है, जहां अब मनपा 110 बेड्स की व्यवस्था कर रही है, जिसे 18 अप्रैल तक शुरू कर देना चाहिए था, लेकिन ऑक्सीजन के अभाव में अस्पताल अब तक शुरू नहीं हुआ है। महापौर दयाशंकर तिवारी ने अस्पताल को ऑक्सीजन मुहैया भी कराया, ऑक्सीजन की गाड़ी भी आई और फिर वापस लौट गई। कारण बताया गया कि अन्य अस्पतालों में ऑक्सीजन की ज़रूरत थी। दो महीने के ऊपर हो गए जब शहर में कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, लेकिन मनपा को अब सोच रही है कि भाई बेड्स बढ़ाना पड़ेगा, अन्यथा सुविधा के लिए वोट देने वाले मतदान आने वाले इलेक्शन में लाल पंजी तिर्री दिखा देंगे। मनपा की हालत तो सबके सामने है, लेकिन महाराष्ट्र सरकार के अधीन आने वाले मेडिकल मेयो में भी हालत कुछ ठीक नहीं है। यहाँ बेड्स के अभाव में जनता बाहर भटक रही है और अपना नंबर लगने का इंतजार कर रही है। महाराष्ट्र सरकार के मंत्री डॉक्टर नितिन राउत, जिन्हें कद्दावर नेता कहा जाता है, वो कद्दावर नेता फिलहाल वैक्सीन लेके घर पर बैठे हैं और उन्हीं के क्षेत्र में आने वाले डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर रुग्णालय और अनुसंधान केंद्र बिना बेड्स के अपनी बारी का इंतजार कर रहा है। अस्पताल में 50 बेड्स का इंतजाम कर इसे कोविड हॉस्पिटल में तब्दील करने का ऑर्डर है, लेकिन यहाँ भी फिलहाल अस्पताल बेड्स और ऑक्सीजन की राहत देख रहा है। जानकारी मिली है कि अस्पताल 30 अप्रैल तक शुरू हो जाएगा, लेकिन अब देखते हैं कि इस अस्पताल के भाग कब खुलते हैं और कब ये अस्पताल मरीजों की सेवा में लगता है।
एक बात समझ लीजिए आप कि सरकार को भी सबका ध्यान रखना पड़ता है। अगर सरकार सरकारी अस्पतालों को ही अच्छा कर दे और समय पर ही लोगों का इलाज करना शुरू कर दे, बेड्स बढ़ाकर जनता को मरने से बचा दे, तो फिर निजी अस्पताल में कौन जाएगा? बताइए ज़रा, निजी अस्पताल में कौन जाएगा? अगर वहाँ मरीज कम हो जाए फिर निजी अस्पताल के लोग बेरोजगार हो जाएंगे और फिर वो सरकार को कोसेंगे कि सरकार ने उनका रोजगार छीन लिया है। इसीलिए सरकार को भी बैलेंस कर चलना पड़ता है और सरकार फिलहाल वही करती नजर आ रही है। कैमरा पर्सन अविनाश तोतड़े के साथ रितेश बोरकर और अमित वांद्रे की रिपोर्ट।